सब्सक्राइब करें चटपटी खबरें और लेटस्ट वेडियो देखने के लिए बेल आइकन पर खिलत जरूर करें श्रीदेवी की मौत की खबर सुनके जाने बोलेलोड रियेक्शन बोलीवोड की जानी मानी अभिनितरी श्रीदेवी का दिल का दौरा पढ़ने से 54 साल की उम्र में निधन हो गया है उनकी मौत की खबर से बोलीवोड सहित पूरा देश सदमे में है बता दी की श्रीदेवी दौबई में भांजे मौत मारवाह की वेडिंग अटेंट करने गई थी वही पर अचानक उन हें होट अटेक आया और उन्हें बचाया नहीं जा सका दुबई में श्रीदेवी के साथ उनके पती बोनी कपूर और छोटी बेटी खुशी थे जबकि बड़ी बेटी जाहनवी कपूर फिल्म की शूटिंग की वजह से दुबई नहीं जा सकी थी कमल हासन ने कहा मैंने श्रीदेवी को एक किशोरी से लेकर उनके प्रभाफशाली बनने तक देखा था वह स्टार्डम की हक्तार थी उनके साथ बिताई पल शांदार पलों की यादे मेरे जेहन में हैं हम उन्हें मिस करेंगे रिशी कपूर ने लिखा सुबह उचते ही यह दुख भरी खबर मिली दुखी हूं मेरी समवेद नाय बोनी कपूर और उनकी दोनों बेटियों के साथ हैं श्रीदेवी के निधन की खबर के बाद बॉलिवुड अभिनेतरी प्रियंका चोपड़ा ने ठ्वीट करके कहा की मेरे पास शब्द नहीं है जिन्होंने भी श्रीदेवी को प्यार किया उन सभी को साथ वना महानायक अमिताब बच्चन का एक ठ्वीट सोशल मीडिया पर चर्चा का विशय बना हुआ है इस ठ्वीट में उन्होंने लिखा न जाने क्यूं एक अजीब सी खबर हट हो रही है अमिताब बच्चन के स्ट्वीट के कुछ देर बाद ही अभीनेतरी श्रीदेवी की मौत की खबर आने लगी फिल्म अभीनेता और राजनेता रजनीकांत ने लिखा मैं बहुत व्यतित हूँ मैंने एक करीबी दोस्त और फिल्म इंडस्ट्री ने महान हस्ती को खो दिया मैं श्रीदेवी के परिजनों और रिष्टेदारों का दुख महसूस कर सकता हूँ शा, रीदेवी, हम आपको मिस करेंगे एक्टर प्रजेंटर अनु कपूर ने ट्विटर पर लिखा सुबह उठते ही शौकन म्यूज मिली की श्रीदेवी नहीं रही काश यह अफवाह होती लेकिन यह एक ट्रेजडी है बोनी कपूर, जानवी, खुशी और पूरे कपूर खांदान को भगवान हिम्मत दे एक्टर सिधार्थ मलहुत्रा ने लिखा यह शौकन म्यूज है कि श्रीदेवी अब नहीं रही हेमा मालिनी को श्रीदेवी के निधन की खबर सुनकर सदमा लगा है उन्होंने कहा, यह खबर सुनकर बहुत शौक लगा हमने कभी सोचा भी नहीं था उन्होंने अपनी टेलिंट से काफी लोगों को प्रभावित किया श्रीदेवी बहुत ही बहतरीन एक्ट थी और उन्होंने अपना स्थान बनाया हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में बॉलिवुड के लिए यह बड़ा नुकसान है श्रीदेवी की मौत की खबर सुनकर आमिर खान ने लिखा मैं इस सदमे से बहुत डिस्टब हूँ फिल्म इंग्लिश विंग्लिश में श्रीदेवी के साथ काम कर चुके एक्ट आदिल हुसेन ने कहा की मेरे पास कोई शब्द नहीं है दोस्तों हमें उमीद है कि आपको यह विडियो जरूर पसंद आया होगा इससे संबंदित कोई भी सवाल हो तो हमें कमेंट जरूर करे और ऐसे ही न्यूस पढ़ने के लिए हमें लाइक, शेयर वा सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद